हेलो कॉमरेड्स, तो आज 17 जनवरी के current affairs हम शुरू करते हैं। कोई फालतू बात नहीं, सीधे अपने काम की बात पे आते हैं। पहला जो क्वेश्चन है वो आपके सामने है। फोर्ब्स द्वारा जारी सूची के अनुसार 2021 में सर्वाधिक कमाई करने वाली महिला खिलाड़ी कौन बनी है? तो इसका जो जवाब है वो है option A, Naomi Osaka. Naomi Osaka जो है जापान की महिला खिलाड़ी हैं और इन्होंने जो पिछले साल जो कमाई की है वो है चार सौ चौबीस करोड़ यानी कि सत्तावन पॉइंट तीन मिलियन डॉलर। ठीक है, अब इसी सूची में दूसरे और तीसरे नंबर पर कौन है? दूसरे नंबर पर है सेरेना विलियमसन और तीसरे पे है वीनस विलियमसन। ये है दूसरे और तीसरे नंबर पे। इसके बाद आते हैं अगले क्वेश्चन पर कॉमरेड्स। तो अगला क्वेश्चन है, अडानी ग्रुप ने स्टील कारोबार में एंट्री करने के लिए किस देश की सबसे बड़ी स्टील कंपनी पोस्को के साथ समझौता किया है? जो अडानी ग्रुप है उसने उसने पोस्को के साथ समझौता किया है और उस पोस्को जो है वो है दक्षिण कोरिया से संबंधित कंपनी है, दक्षिण दक्षिण कोरिया की कंपनी है ये पोस्को। अब बात दक्षिण कोरिया की आई है तो दक्षिण कोरिया के बारे में काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो कि पता होनी चाहिए। पहली बात, दक्षिण कोरिया एशिया महाद्वीप में स्थित है। दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल है। दक्षिण कोरिया की मुद्रा यानी करेंसी जो है दक्षिण कोरियाई वॉन है। दक्षिण कोरिया के प्रधानमंत्री कौन है? प्रधानमंत्री हैं किम बू क्यूम। दक्षिण कोरिया के प्रधानमंत्री कौन है? किम बू क्यूम। और राष्ट्रपति कौन है दक्षिण कोरिया के? मुन जे इन। अब नाम भैया देखिए ये सही है तो याद रखना पड़ेगा, ठीक है। राष्ट्रपति है मुन जे इन। अब एक जो चीज पता होनी चाहिए आपको वो है उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को अलग करने वाली रेखा, मीन्स उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया की जो इंटरनेशनल बॉर्डर है या जो इंटरनेशनल लाइन है उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं थर्टी एट्थ पैरेलल यानी थर्टी एट्थ समानांतर, ये इसे बोलते हैं। दक्षिण कोरिया की संसद का नाम क्या है? दक्षिण कोरिया की संसद का नाम है नेशनल असेंबली। नेशनल असेंबली दक्षिण कोरिया की संसद का नाम है। इसके बाद एक और मेन चीज़ है वो है सैमसंग, एलजी और हुंडई, जो कि फेमस कंपनियां हैं अपने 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 जोन में। तो सैमसंग, एलजी और हुंडई के मुख्यालय कहाँ पर है, यानी हेडक्वार्टर कहाँ पर है सैमसंग, एलजी और हुंडई का? तो इसका हेडक्वार्टर है दक्षिण कोरिया में। तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है कॉमरेड। इसके बाद अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस किस दिन को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस, नेशनल स्टार्टअप डे के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो ये भैया कॉमरेड ये की है मोदी जी ने सी, ऑप्शन सी 16 जनवरी को राष्ट्रीय नेशनल स्टार्टअप डे मनाने की घोषणा की है। इसके बाद अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। तो कॉमरेड अगला क्वेश्चन है, एक महीने में बानवे पॉइंट छह करोड़ से अधिक यानी ninety point ninety two point six crore से अधिक यूपीआई लेन देन की उपलब्धि हासिल करने वाला देश का पहला बैंक कौन सा बन गया है? तो कौन से बैंक ने ये ये जो अचीवमेंट हासिल किया है, ये है भैया option B, Paytm payments bank limited, P B P P B L P P B L यानी पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड ने ये अचीवमेंट हासिल की है। इसके बाद दूसरे नंबर पर कौन है? एसबीआई है। एसबीआई कितने के लेन देन पे है? 66.49 करोड़। तो ये है। और यूपीआई जो नाम आया है, यूपीआई की फुल फॉर्म क्या है? यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, ये आपको ध्यान होना चाहिए। अब जैसा कि ये कुछ आया है तो कुछ अभियान हुए हैं, उनकी शुरुआत कहाँ हुई है और कैसे हुई, मतलब किस राज्य ने की है, तो वो आपको पता होना चाहिए। पता होना चाहिए कि पहला, नदियों के सम्मान और संरक्षण के लिए नदी उत्सव अभियान किसने शुरुआत की है? तो किस राज्य ने शुरुआत की है? इसकी गुजरात राज्य ने शुरुआत की है। नदियों के सम्मान और संरक्षण के लिए नदी उत्सव अभियान गुजरात राज्य ने शुरू किया है। दूसरा है समाज सुधार अभियान किसने शुरू किया है? तो ये बिहार राज्य ने शुरू किया है। तीसरा है समुद्र तटों की सफाई के लिए पुनीत सागर अभियान किसने शुरू किया है? समुद्र तटों की जो सफाई होती है उसके लिए पुनीत सागर अभियान जो है एनसीसी नेशनल कैडेट कोर ने ये अभियान शुरू किया है। घर घर जाकर कोरोना वैक्सीन के लिए अभियान किस ने शुरू किया है? प्रधानमंत्री जी ने शुरू किया है। और अभियान का नाम क्या है? हर घर दस्तक अभियान, ये अभियान है। जो पांचवा है, आखिरी है, रेड रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ अभियान किस केंद्र शासित प्रदेश या राज्य ने शुरू किया है? तो रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ जो है अभियान है वो है दिल्ली ने ये शुरू किया है, दिल्ली ने, दिल्ली दिल वालों की दिल्ली, ठीक है। कॉमरेड अगला जो क्वेश्चन है वो है ऊंटों के लिए पहला होटल, ऊंटों के लिए दुनिया का पहला होटल किस देश में बनाया गया है? तो किस देश में बनाया गया है ऊंटों के लिए पहला होटल? वो है ऑप्शन डी सऊदी अरब। भाई ऊंट देखिए वहां पाए जाते हैं तो भाई करेंगे कुछ तो वो ऊंटों के लिए है। तो सऊदी अरब ने ये शुरू किया। अब सऊदी अरब के नाम आया तो कुछ चीजें इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो सऊदी अरब के बारे में आपको मालूम होनी चाहिए। क्या मालूम होना चाहिए कि सऊदी अरब एशिया महाद्वीप में है, राजधानी सऊदी अरब की राजधानी रियाद है, सऊदी अरब की करेंसी यानी सऊदी अरब की मुद्रा सऊदी रियाल है। सऊदी अरब के प्रधानमंत्री कौन है? शाह सलमान, इनका काफी बड़ा नाम है उसे सलमान बिन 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 पता नहीं क्या नाम है, काफी बड़ा नाम है।
बिन रशीद, बिन बिन क्रिस गेल, बिन आरसीबी, क्या पता नहीं क्या है, पर बहुत बड़ा नाम है। प्रधानमंत्री कौन है? शाह सलमान। अब सऊदी अरब की जो संसद है उसका क्या नाम है? मजलिस अल शूरा। ये आपको ध्यान रखना है, काफी बार पूछा गया क्वेश्चन है। सऊदी अरब की संसद कौन सी है? मजलिस अल शूरा। सबसे बड़ी, सबसे लंबी नदी कौन सी है सऊदी अरब की? वो है वादी अल रुमाह। ये सऊदी अरब की सबसे लंबी नदी है, वादी अल रुमाह है। और नियोम सिटी प्रोजेक्ट किस देश ने शुरू किया है? तो वो है सऊदी अरब। शुरू करेगा, माफ कीजिए, शुरू करेगा नियोम सिटी प्रोजेक्ट। अब ये क्या है वो हम बताएंगे बाद में। ये है सऊदी अरब के बारे में जानकारी। अब कुछ महोत्सव हुए हैं पिछले साल, तो उनका आयोजन कहाँ हुआ है ये आपको मालूम होना चाहिए। मालूम होना चाहिए कि पहला काशी महो, काशी फिल्म महोत्सव 2021 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इसका आयोजन हुआ है वाराणसी में। दूसरा है विश्व संगीत तानसेन उत्सव का आयोजन कहाँ हुआ है? तो जो विश्व संगीत तानसेन उत्सव है इसका आयोजन हुआ है मध्य प्रदेश में, ठीक है कॉमरेड। तीसरा है अंतर्राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन मौन पालन महोत्सव 2021 का 2021 का आयोजन कहाँ हुआ है? इसका आयोजन हुआ है हल्द्वानी उत्तराखंड। पांचवा चौथा है लोकरंग उत्सव 2021 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इसका आयोजन हुआ है जयपुर राजस्थान में। पांचवा जो है भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2021 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इसका आयोजन हुआ है पणजी गोवा में। इसके बाद कुछ फैक्ट्स और हैं वो आपको पता होना चाहिए। क्या है? दो साल से से ऊपर के बच्चों का टीकाकरण करने वाला पहला देश कौन सा बना है? कौन सा है भैया? क्यूबा। क्यूबा है कॉमरेड। क्यूबा बहुत समाजवादी देश है, आपको पता होना चाहिए। दो साल से ऊपर के बच्चों का टीकाकरण करने वाला पहला देश बना है क्यूबा। दूसरा है विश्व का पहला लकड़ी से बना उपग्रह वीसा वुडसेट लॉन्च कौन सा देश करेगा? तो कौन सा देश विश्व का पहला लकड़ी से बना उपग्रह वीसा वुडसेट लॉन्च करेगा? तो वो है न्यूजीलैंड, आपको पता होना चाहिए। इसके बाद है दुनिया की पहली शिप टनल कहाँ बनाई जाएगी? कहाँ बनाई जाएगी? तो ये नॉर्वे में बनाई जाएगी, ये ध्यान होना चाहिए। इसके बाद 10 लाख करेंसी नोट जारी करने वाला पहला देश, 10 लाख करेंसी नोट जारी करने वाला पहला देश कौन सा है? वेनेजुएला है, ये आपको मालूम होना चाहिए। अगला और लास्ट क्वेश्चन है, 14 जनवरी 2022 को कमाल खान का निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? कमाल खान थे वो बहुत ही मशहूर पत्रकार थे, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। अभी इनका 14 जनवरी को इनका इंतकाल हुआ है, निधन हुआ है।
अब जो अपना सेगमेंट है वो पूरा करते हैं। कौन सा सेगमेंट अपना बचता है? परीक्षा में आने वाले प्रश्न। तो पहला क्वेश्चन है, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की? अल्टमैन ने की है। दूसरा, गुप्त काल के दौरान सोने के सिक्कों को किस नाम से जाना जाता था? तो इनको जाना जाता था दिनार के नाम से, पता होना चाहिए आपको। तीसरा है, मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? कौन थे? विनोबा भावे, आचार्य विनोबा भावे। कब प्राप्त किया था उन्होंने? उन्नीस सौ अट्ठावन में प्राप्त किया था मैग्सेसे पुरस्कार। चौथा है, केसरी पत्रिका की शुरुआत किसने की थी? तो इसका जो जवाब है वो है बाल गंगाधर तिलक। और पांचवा और आखिरी आज का है परीक्षा में आने वाला प्रश्न, कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा होता है? तो इसका जो शुद्ध रूप होता है सर्वाधिक वो होता है हीरा, ये आपको मालूम होना चाहिए। तो कॉमरेड्स, आज का वीडियो समाप्त होता है और आप लोगों का प्यार इसी तरह बना रहे। तो तब तक के लिए शुक्रिया, देखते रहें और ठंड से बचाव रखें। Red salute comrade.